हाय नमस्कार साथियों, मैं हरबीर सिंह आप सभी का आपके अपने स्टडी चैनल स्टडी 24 Official में दिल से स्वागत करता हूं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी दबा दीजिए, क्योंकि इस चैनल पर आपको सारी चीज़ें जेन्युइन मिलेंगी और टीचिंग लाइन के लिए ये चैनल काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो साथियों, आज की इस मॉर्निंग न्यूज़ में मैं आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट खबरें लेकर आया हूं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं, कल एक क्वेश्चन था कि विश्व में पहली महिला प्रधानमंत्री कौन थी, तो मैं आंसर बता देता हूं, श्री माओ भंडार नायके, ये श्रीलंका की प्रधानमंत्री थी। श्री माओ भंडार नायके ये पहली महिला प्रधानमंत्री थी विश्व के अंदर और श्रीलंका से ये थी। अगर आपको नहीं पता है तो आप ये राइट कर लीजिए। इसके बाद जो करेक्ट आंसर आया था, तो सबसे पहले जितेंद्र कुमार जी का करेक्ट आंसर आया था, अंजू कुमारी, रोहन राव, नेहा निमरान, अनिल कुमार और इसके बाद प्रिया चंद्रायन जी ने मतलब अच्छे से एक्सप्लेन करके दिया। तो साथियों, आज के लिए जो क्वेश्चन है वो मैं आपको बता देता हूं। आज का क्वेश्चन है कि चीनी का कटोरा मतलब शुगर बाउल के नाम से किस देश को जाना जाता है? शुगर बाउल, चीनी का कटोरा किस देश को कहते हैं? ये आज के लिए क्वेश्चन है। इसके बाद साथियों बात करते हैं, जैसा कि आपने थंबनेल में देख लिया होगा और जो हमारा आज का टॉपिक है डिस्कशन का वो है कि क्या इलेक्शन के बाद Vacancies आएंगी या नहीं आएंगी, क्या ये चीजें अफवाह है या क्या है। जैसा कि आप जानते हैं कि मतलब ये न्यूज़ काफ़ी फैली हुई है कि इलेक्शन के बाद आपको Vacancies जरूर देखने को मिलेंगी। तो साथियों अभी इस पर डिस्कशन करते हैं और अभी जो अपडेट है उसके अकॉर्डिंग ये है कि इलेक्शन के बाद आपको Vacancies देखने को जरूर मिलेंगे। तो अभी जो सोर्सेज से पता चला है उसके अकॉर्डिंग इलेक्शन के बाद आपको New Vacancies, new recruitment मिलेंगी और वो न्यू रिक्रूटमेंट ज़्यादातर टीजीटी में आपको देखने को मिलेंगी, क्योंकि आपको पता है कि डीएसएसबी के पास टीजीटी की वैकेंसी जा चुकी हैं और अगर ये वैकेंसी जल्दी क्लियर हो जाती तो डीएसएसबी जल्द उन Vacancies को निकाल देता। तो टीजीटी की जो Vacancies है उनकी संख्या ज़्यादा रहेगी। और इसके बाद जो अपडेट मिली है वो ये भी है कि स्पेशल वालों की भी Vacancies आएंगी, क्योंकि जैसा कि आपको पता है कि कोर्ट ने दिल्ली सरकार को फटकार लगाई थी कि जो दिव्यांग हैं उनके साथ गलत ना हो। जैसा आप जानते हैं कि अभी पूरी Vacancies भी फिल नहीं हुई हैं तो New Vacancies वो जरूर आएंगी। इसके बाद और भी जो पद है, क्योंकि आपको पता है कि काफ़ी प्रमोशन भी होते हैं और काफ़ी मतलब अभी प्रमोशन भी हुए हैं पीआरटी टीचर्स के, तो पीआरटी में भी आपको Vacancies देखने को मिलेंगी। हालांकि अगर देखा जाए तो दिल्ली के अंदर ऐसा नहीं है कि Vacancies नहीं है, एक एक स्कूल में आप देखेंगे तो मतलब एक टीचर नब्बे नब्बे बच्चों को भी पढ़ा रहा है बहुत जगह। तो ये भी हमें पता चला है, जैसा कि अभी देखा होगा आपने, अशोक अग्रवाल सर स्कूल्स में गए थे, गवर्नमेंट स्कूल्स में, वहां जाके कंडीशन देखी कि एक टीचर अस्सी नब्बे बच्चों को पढ़ा रहा है, छोटे से रूम में पढ़ा रहा है। तो ऐसा नहीं है कि वहां पे टीचर्स की मतलब ज़रूरत नहीं है, टीचर्स की ज़रूरत है, लेकिन ये कि ये यूनिटी की बात है। अभी कुछ टाइम पहले एक कमेंट भी आया था, जैसा मैंने कहा था कि आप यूनिटी बना के रखें, तो उन्होंने कहा कि क्या आप पॉलिटिक्स में है जो यूनिटी की ज़रूरत पड़ रही है। तो ऐसे लोग आपको बहुत सारे मिलेंगे जो आपको आपके रास्ते से भटकाएंगे, बट हम सभी को यूनाइटेड रहना है, मिलके रहना है, और यूनिटी जब तक नहीं होगी तो हम कुछ नहीं कर सकते। तो अपडेट यही है अभी कि अगर हम मिलके चलेंगे तो Vacancies हंड्रेड परसेंट क्या मतलब पक्का आएंगी, लेकिन हम सबको मिलके रहना है। और ये अपडेट है अभी। और इसके बाद साथियों बता देता हूं कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक वीडियो का लिंक है और उस वीडियो में बताया गया है कि आदमी कमजोर शरीर से नहीं मन से होता है। अगर मन कमजोर है तो वो कुछ नहीं कर सकता, अगर शरीर कमजोर है तो वो बहुत कुछ कर सकता है, लेकिन मन मजबूत होना चाहिए। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक वीडियो का लिंक है, Jyoti Giri है वो, तो मतलब उनको को बहुत बड़ी बीमारी होने के बावजूद उन्होंने पढ़ाई करी। डॉक्टर्स ने सलाह दी कि आप कुछ नहीं कर सकते, आपको घर पे रहना है, लेकिन फिर भी उन्होंने बहुत कुछ किया, करके दिखा दिया, पढ़ाई करी, ग्रेजुएशन में है अभी वो। तो साथियों वो वीडियो आप ज़रूर देखें और ज़्यादा से ज़्यादा उसे शेयर करें। तो साथियों good bye, take care, thank you, जय हिंद, वंदे मातरम।